हेलो एवरीवन, मैं श्रीमती Jyotsna Meena आज आपको कक्षा ग्यारहवीं के व्यवसाय अध्ययन की प्रथम पीडीएफ में से पाठ एक व्यवसाय प्रकृति एवं उद्देश्य के टॉपिक पेशे और रोजगार के बारे में समझाने जा रही हूँ। सर्वप्रथम पेशा। पेशे से आशय उस कार्य से है जिसमें व्यक्ति अपनी विशेष योग्यता का प्रयोग करके उसके द्वारा समाज की सेवा करता है। जैसे एक डॉक्टर, शिक्षक, इंजीनियर, वकील आदि। इसके अंतर्गत जैसे एक डॉक्टर एमबीबीएस की योग्यता प्राप्त करता है और उसके बाद में उस योग्यता से वह समाज के के चिकित्सा संबंधी कार्यों को करता है। शिक्षक अपने क्षेत्र में योग्यता, विशेष योग्यता अर्जित करता है, उसके द्वारा वह विद्यार्थियों को शिक्षण का कार्य करता है। इसी प्रकार वकील एलएलबी करता है, उसके द्वारा वह कानूनी सेवाएं देता है। रोजगार, जब एक व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति अथवा संस्था को अनुबंध के तहत निश्चित पारिश्रमिक के बदले अपनी सेवा देता है तो उसे रोजगार कहते हैं। अर्थात जब एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को अथवा किसी एक संस्था से एक एग्रीमेंट करता है, अनुबंध करता है, और इस अनुबंध के में सारे नियम लिखे रहते हैं, सारी शर्तें लिखी रहती है, और इन सभी नियम और शर्तों का जो पालन करते हुए वह एक निश्चित तनख्वाह, पारिश्रमिक या वेतन के बदले उस संस्था को या उस व्यक्ति को अपनी सेवा देता है। जैसे एक डॉक्टर किसी अस्पताल में काम करता है, बदले में वहां से तनख्वाह पाता है या सैलरी वेतन पाता है। एक शिक्षक किसी विद्यालय में अपनी सेवा देता है, उसके बदले उसे वहां से वेतन प्राप्त होता है। इसी प्रकार यहाँ पर एक निश्चित अनुबंध के तहत निश्चित पारिश्रमिक के बदले व्यक्ति सेवा देता है। अब आइए देखते हैं हम व्यवसाय, पेशा एवं रोजगार में क्या अंतर है। व्यवसाय को हम पूर्व में समझ चुके हैं, पहले की पीडीएफ में और वीडियो में आप देख सकते हैं। तो सर्वप्रथम व्यवसाय देखिए, व्यवसाय में प्रतिफल। व्यवसाय से आशय वस्तु अथवा सेवाओं को लाभ के बदले या निश्चित प्रतिफल के बदले देने से है। पेशा, पेशा में अभी आपको हमने बताया कि इसमें किसी विशेष योग्यता का प्रयोग करके समाज की सेवा की जाती है और इस सेवा के बदले फीस या धन अर्जित किया जाता है। और रोजगार, इसमें एक व्यक्ति किसी निश्चित अनुबंध के तहत अपनी सेवा देता है। तो आइए देखते हैं, पहला अंतर है प्रतिफल। अंतर का आधार है प्रतिफल। व्यवसाय में क्या प्रतिफल प्राप्त होता है? लाभ। पेशे में आपको प्रतिफल अर्थात अपने काम के बदले क्या मिलता है? शुल्क। इसे हम फीस भी कह सकते हैं, फीस।
ठीक है? रोजगार रोजगार में हमें काम के बदले क्या मिलता है? वेतन। इसी प्रकार योग्यता, व्यवसाय के अंतर्गत सामान्य योग्यता की आवश्यकता होती है। कोई भी सामान्य पढ़ा हुआ व्यक्ति निश्चित मिनिमम जो जिसकी योग्यता है, न्यूनतम योग्यता है, वह व्यक्ति भी व्यवसाय क्रय विक्रय का कार्य कर सकता है। किंतु पेशा, पेशे के लिए विशेष योग्यता की आवश्यकता होती है, जैसे डॉक्टर के कार्य के लिए एमबीबीएस, वकील के कार्य के लिए एलएलबी और इंजीनियर के कार्य के लिए बीई की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार रोजगार रोजगार जिस प्रकार का है उस प्रकार के रोजगार के लिए उस तरह की योग्यता की आवश्यकता होती है। यदि आप किसी या किसी संस्था में शिक्षण कार्य कर रहे हैं तो उस शिक्षा के लिए योग्यता होना आवश्यक है। यदि एक डॉक्टर अस्पताल में कार्य कर रहा है तो उसको वैसी योग्यता होना आवश्यक है। और यदि एक अस्पताल में एक अकाउंटेंट कार्य कर रहा है तो उसमें अकाउंट संबंधी योग्यता होना आवश्यक है। जिस प्रकार का कार्य होगा उस प्रकार की योग्यता होना आवश्यक है। यहाँ पर छोटे से लेके बड़े सभी कार्य आते हैं, जैसे एक अस्पताल में, स्कूल में, कॉलेज में, मंदिर में सब तरह के कार्य होते हैं। जैसे वहाँ पर एक अकाउंटेंट भी होगा, एक प्लम्बर भी होगा, एक सफाई कर्मी भी होगा। ये सभी रोजगार के अंतर्गत और बड़े जो है अधिकारी भी होंगे, ये सभी रोजगार के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए जोखिम। जोखिम व्यवसाय में लाभ होता है, किंतु इसमें हानि की भी जोखिम होती है, क्योंकि व्यवसाय में हम माल का क्रय विक्रय करते हैं। क्रय करने में अधिक, विक्रय करने में अधिक लाभ धन मिलता है तो लाभ, और यदि कम हो गया तो हानि की जोखिम रहती है। पेशे में हानि की जोखिम अपेक्षाकृत कम रहती है, क्योंकि इसमें हमें अपना धन लगा के कुछ खरीदना नहीं पड़ता। रोजगार में जोखिम बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि आपको कुछ खर्चा नहीं करना है, कुछ खरीदना नहीं है, बेचना नहीं है, आपको सिर्फ संस्था में जाके सेवा देनी है। यहाँ नुकसान की कोई संभावना नहीं है। आगे देखते हैं पूंजी। व्यवसाय में आवश्यकता के अनुसार पूंजी की, पूंजी का प्रयोग होता है। जिस प्रकार का व्यवसाय है, बड़ा व्यवसाय तो अधिक और छोटा व्यवसाय है तो कम पूंजी की आवश्यकता होती है। परंतु पेशे में सीमित मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है। जैसे डॉक्टर को एक क्लिनिक खोलने के लिए सीमित मात्रा में फर्नीचर, यंत्र, उपकरण की आवश्यकता होगी। वकील को अपना ऑफिस खोलने के लिए फर्नीचर या उससे संबंधित वकालत संबंधी अन्य दस्तावेजों की आवश्यकता होगी, पुस्तकों की आवश्यकता होगी। इसी प्रकार रोजगार में किसी भी प्रकार का कोई खर्च आपको नहीं करना पड़ता, कोई पूंजी नहीं लगाना पड़ती, क्योंकि आपको अपना कुछ नहीं खोलना है, आपको सिर्फ संस्था में जाके सेवा देना है।
और पांचवा है उद्देश्य। व्यवसाय का उद्देश्य लाभ कमाना होता है। यह सिर्फ क्रय विक्रय के द्वारा लाभ कमाने से संबंधित है। पेशे का उद्देश्य जनता की सेवा करना होता है, समाज को सेवा करना और साथ में जो है जीविका के लिए धन अर्जन करना होता है, लेकिन मुख्य कार्य सेवा करना होता है। और रोजगार का उद्देश्य मुख्य रूप से जीविकोपार्जन करना होता है। कोई कार्य करके कहीं किसी संस्था से जुड़ के उसके द्वारा अपनी जीविका चलाने के लिए सैलरी, मजदूरी, वेतन या ये धन प्राप्त करना होता है। इस प्रकार ये आज का हमारा टॉपिक समाप्त हुआ। जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो साथ में उसकी पीडीएफ अवश्य रखें। जो हमने आपको पीडीएफ भेजी है उस पीडीएफ को अपनी कॉपी में नोट करें। जब हम टॉपिक पढ़ाते हैं, जब वो वाला पेज जो आप पीडीएफ में लिखा है उसको डिटेल में आपके सामने लिखा हुआ कॉपी में होना चाहिए, तभी आपको सभी वीडियो अच्छे से समझ में आएंगे। धन्यवाद।